हाई फ्रेंस इत्स अमिरी और आस्वामेज रिवीव में आपका स्वागत है दोस्तो इस चैनल पर अल्रीडी मैंने टॉप 5 लैप्टोप अंडर 40,000 रुपीज और 50,000 रुपीज के वीडियो अप्लोड कर दिये जो स्टुडेंट्स और ओफेस गॉइंग क्राउड के लिए काफी बढ़िया है अगर अपने उन्हें में इस किया है और इफ यूर इंट्रेस्टेट तो आई बटन डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक दे रहा की फीचर्स जो आपको एक्स्टा मिलते हैं हर एक लैपटाप से में बताऊंगा और सारा डेटा जो है हर एक कंपनी के टेक्निकल एक्सपर्ट से मैंने कॉल करके कंफर्म किया है तो सारा डेटा फूल प्रूफ है आपको कोई भी फिकर करने की जरूरत नहीं है और दोस्तो करेंगे दोस्तों नंबर 5 से यह है ऐसूस का F570ZD सबसे पहले इसकी प्राइस आप देख सकते हो गाइस 48-49,000 रहती है बट यह 46,990 तक ड्रॉप हो जाती है और अगर सेल में आप इसे प्रचिस करते हो तो आपको और भी डिसकाउंट्स इसमें मिल जाएंगे प्रोसेसर इसमें यूज किया गया है वह है AMD का Ryzen 5 2500U प्रोसेसर यूज़ है इसमें रैम में आपको दोस्तों 8GB इन बिल्ड मिलती है दो स्लोट से मेमरी के रैम के स्वाप इसे एक्सपांड कर सकते है और अप्टू 32GB के एक्सपांशन के आपको मिलते हैं स्टोडिज के बात करें तो आपको पाथ से 6 गुना स्पीड और एक्स्ट्रा मिल जाएगी ग्राफिक्स काड जो है इसमें NVIDIA का GTX 1050 लगा हुआ है 4GB DDR5 मेमरी अपको मिलती है विच विच विल अबाव एवरेज परफॉमंस फिजिकल पोट की बात करें तो लेफ साइड में सबसे पले अपको USB 2.0 के अप्शन इस लेप्टॉप में मिल जाता है Bluetooth Connectivity अपको इसमें 4.1 मिलती है और Wi-Fi वर्जन 5 लगा हुआ है अनफॉर्चनेटली आपको लेटिस्ट वर्जन इसमें से नहीं मिलता यह दोस्तों लेप्टॉप काफी लाइट वेट है 1.95 kg इसका रेटेट वेट है इसका रेट की बात करें तो इसमें आपको 48WR की बैटरी रेटेट मिलती है गेमिंग अगर इसमें आप करते हो इंटेंसली तो मैक्जिमम आपको तीन से साधे तीन गंटे का बैकप इसली मिल जाएगा विच इस जस्ट अबाव एवरेज नंबर फॉर अन दिस लिस्ट इस एसर परफॉर्मन्स राम जो है इसमें 8GB की मिलती है अपको और दो स्लोट तो आप इसे ड्यूल चैनल पर रन कर सकते हो मैक्जिमम एक्सपंशन जो है 32GB तक आप इसे कर सकते हो स्टोरेज जो है गाइस सिंगल ऑप्शन मिलता है आपको 1TB की HDD मिलती है 5400 RPM पर रेटेट है तो इस फिल अलसो अब्यूसली भी स्लो बट इससे अब साटा 3 SSD से रेप्लेस कर सकते हो और स्लाइटल बेटर स्पीड्स ग्राफिक कर इसमें अपको AMD का ही मिलता है Radeon RX 560 X 4GB की DDR5 मेमरी के साथ मिलता है इससे भी आपको अब अबरेज परफॉमंस इसली मिल जाएगा फिजिक इसमें आपको कोई SD card का slot नहीं मिलता इंटरनल करनेक्ट्विटी के वाद करें तो Bluetooth का वर्जन 5.0 मिलता है विच इस दल्री टेस्ट वन बट अनफॉचनलली Wi-Fi वर्जन 5 ही मिलता है कीबोर जो ही इसमें अपको full-fledged मिलता है backlit keyboard है key travel भी इसका काफी बढ़िया है so gaming experience भी FX 505 DIY Edition इसकी प्राइस जो है आप देख सकते हो 46,000 तक drop होती है यह 50,000 के उपर भी जाती है कभी-कभी बट अवरेज लिया आप देख सकते हो 46-48,000 सेल में लेते हो तो आपको और भी discount इसमें मिल जाएगा प्रोसेसर जो है AMD का Ryzen 5 3550H लगा हुआ है विच विच विल गिव अवरेज परफॉमंस रम इसमें आपको 8GB inbuilt मिलती है जिसे आप 32GB तक expand कर सकते हो काफी ज्यादा option आपको मिलता है expansion का storage की बात करें गाइस तो इसमें आपको inbuilt 1TB के hard disk मिलती है this is HDD और दोस्तों यह 5400 RPM पर rated है this is obviously slow इसे आप SATA 3 में upgrade कर सकते हो या फिर दोस्तों इसमें आपको M.2 का slot मिलता है which is empty तो आप directly M.2 वाली SSD लगा सकते हो for even greater speeds तो यह option extra आपको यहाँ पर मिल जाता है graphic card इसमें आपको AMD का ही मिलता है radian 560X 4GB की memory मिलती है DDR5 तो आपको यहाँ से भी above average performance easily मिल जाएगा physical connection सारे आपको left side में ही मिलते हैं सबसे पहला है power port फिर उसके 1-1 jack है यहाँ पर 2 jack मिलते हैं अपको and finally is the 3.5 mm audio combo internal connectivity में Bluetooth का 4.2 version मिलता है और Wi-Fi का 5 version मिलता है keyboard दोस्तों सबसे best आपको इसी laptop में मिलता है यह एक full flash keyboard है इसमें आपको backlead भी मिलती है key travel सबसे बढ़िया है इसमें 1.8 mm का है overstroke technology इसमें यूज की गई है इसके आलो दोस्तों इसमें जो arrow keys है यह offset है so you can recognize them easily without seeing them final दोस्तों बात करें battery की तो यह 48 watt hour पर rated है considering the hardware guys again अगर आप इसे gaming के लिए heavily use करते हो maximum आपको 3 घंटे तक का ही backup इसमें से मिलेगा No.2 on the list is Lenovo IdeaPad L340 इसकी price सबसे पहले आप देख सकते हो guys 52,000-51,000 रहती है बट यह 49,990 तक आज आती है under 50,000 या फिर इसी rate पर अगर आप card का use करते हो कोई offer होगी तो यह आपको और भी discount पर मिल जाएगा प्रोसेसर की बात करें तो इसमें i5-9 Gen लगा हुआ है model number is 9300H तो आपको जो processing speed मिलेगी वो भी काफी बैतर होगी RAM जो है इसमें 8GB inbuilt आती है इसे आप extend कर सकते हो up to 16GB एक single slot आपको मिलती है for the extension storage जो है दोस्तों इसमें सरफ एक option आपको available है 1TB HDD इसमें available है अपको 5400 RPM पर rated है इसमें से speed आपको कम मिल सकती है बड़ इसे आप upgrade कर सकते हो तो SATA 3 SSD graphics card इसमें दोस्तों NVIDIA का GTX 1050 लगा हुआ है 3GB memory है इसकी DDR5 है आपको performance भी above average मिल जाएगा इसमें से physical ports की बात करें दोस्तों तो left side में आपको सारे ports मिल जाएंगे दो USB 3.0 ports है एक USB 2.0 port है RJ45 jack है HDMI port available है उसके बात USB Type-C port भी available है and final 3.5 mm का audio combo jack है इसमें दोस्तों आपको कोई भी SD card का slot नहीं मिलता रेस्ट every port is present in this laptop उसके बाद गाइस इसमें आपको 4.2 Bluetooth version मिलता है और Wi-Fi का version 5 मिलता है keyboard दोस्तों आपको इसमें full size मिलता है यह back lid keyboard है so you need not to worry about it battery जो इसमें दोस्तों आपको 45Wh की rated मिलती है considering the hardware और gaming अगर आप इस पर करते हो तो maximum आपको 3 घंटे टक कही battery backup देगा on a full charge finally guys unique feature या फिर extra feature की बात करें तो इसमें आपको जो lead है 180 degree opening मला मिलता है so यह काफी helpful हो सकता है इसके अलब गाइस इसमें privacy shutter भी आपको मिलता है so webcam को आप manually भी बंद कर सकते हो finally guys number one on this list is Asus VivoBook F571 GT इसकी price अगर आप अभी देखोगे तो 50,000 की उपर rated है बट यह easily 50,000 की नीचे गिर जाते है 49,500 तक आ जाते है sell में अगर आप purchase करते हो तो और भी जाद आपको discount मिलेगा card discount भी अलग से मिल जाएगा processor इसमें Intel का लगा हुआ है i5 8th generation है 8300H है जिसमें से आपको काफी अची gaming performance मिल जाएगी RAM जो इसमें 8GB की ही मिलती है जिसे अब 16GB तक expand कर सकते है using single slot best part is इसमें जो आपको storage option मिलता है वो 512GB की SSD M.2 मिलती है so इस list में जो भी laptop feature करें उन सब भी से गाईज यह default 20 गुना जादा speed अपको मिलेगा साथी में आपको expansion का slot भी मिलता है अलग से apart from this SSD so अब उसमें SATA 3 SSD expand कर सकते हो for the storage या फिर HDD लगा सकते हो as per your convenience graphic card जो है इस list का सब सब बेस्ट आपको मिल रहा है NVIDIA GTX 1650 मिल रहा है with 4GB DDR5 memory यह जो लपटप है काफी स्लीम आपको मिलता है maximum 22 mm की तिकने से इसकी so considering the hardware and it is a gaming laptop यह काफी स्लीम मिलता है physical ports की बात करें तो left side में सब से पहले power jack RJ45 jack HDMI port मिलता है उसके बाद USB 3.2 jack है उसके बाद Type-C USB port and finally 3.5 mm का audio combo jack है right side में 2 USB 2.0 के port मिलते हैं and finally is the SD card slot so physically आपको सारे connection के options इस laptop में मिल जाते है internal connectivity में आपको Bluetooth 4.2 version मिलता है और Wi-Fi का 5 version मिलता है unfortunately these are not the latest one keyboard दोस्तों आपको full-fledged मिलता है यह back lead के साथ आता है key travel भी इसका above average 1.4 mm का key travel है so gaming experience आपका normal ही होने वाला है इसमें से battery backup की बात करें तो इसमें आपको 42 watt hour की rated battery मिलती है so considering the hardware guys अगर आप heavy gaming करते हो तो यह आपको धाई से 3 घंटे तक का ही backup देगा extra features की बात करें guys तो इसमें आपको fingerprint sensor मिलता है so extra security और logging का option आपको मिल जाता है displays हो है दोस्तो refresh rate इसका 120 Hz पर rated है so काफी बढ़िया gaming experience आपको यहाँ से मिलेगा and finally guys इसके बेजल से वह भी काफी narrow है considering it is a gaming laptop so that was it from today's video guys उमीद करता आपको यह वीडियो helpful रहा होगा if yes then please इस वीडियो को like करें और जादा से जादा शेयर करें ताकि यह information काफी लोगों तक पहुँच सके अगर आपको कोई भी डाउट हो या फिर कोई suggestion हो कोई laptop add करना हो या कोई और series में बना हो regarding to the laptops और anything else तो आप comment section में नीचे mention कर सकते हो और अगर आप इस channel पर नए हो तो please इस channel को subscribe करें नीचे rate बटन को click करें या फिर यहाँ पर आप click कर सकते हो to subscribe to this channel और bell icon भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरे upload के गया सारे न्य वीडियो के updates अब तक पहुच सके Thank you very much for watching this video